ओमान और PNG जो कहीं ना कहीं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप्स में इस बार क्वालिफाई क्वालिफाई कर चुकी हैं और वो उसमें भी खेलते हुए हमें नजर आएंगी, उन लोगों ने भी अपनी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर दी है। PNG गई है ओमान, जहां पर तीन टी ट्वेंटी आई मैचेस की उन्हें सीरीज खेलनी थी। इसका पहला मैच कहीं ना कहीं आज हुआ और आज के मैच की बात करें, ऊपर ऊपर के तौर पर अगर हम देखें तो नंबर्स देखकर आपको लगेगा कि गेम बहुत थ्रिलिंग हुआ होगा।
बिल्कुल।
PNG ने एक सौ छत्तीस रन बनाए बीस ओवर में अपने छह विकेट के नुकसान पर, और ओमान जब आई सिर्फ तीन गेंदें बची थी और सिर्फ तीन विकेट बचे थे तब वो जाकर चेस कर पाए। जी हाँ, नंबर्स देख के लगेगा कि बहुत ही थ्रिलिंग गेम हुआ है, लेकिन ऐसा है नहीं। चलिए इसके अंदर घुसने की कोशिश करते हैं और जानते हैं कि आखिर परफॉर्मेंस किस तरह से हुई है ओमान और PNG की आज की गेम में। एंड शुरुआत फेस बाय फेस।
बिल्कुल, फेस बाय फेस की बात करें, 1 से 6 ओवर में PNG ने 31 रन बनाए 3 विकेट के नुकसान पर। वहीं ओमान ने इस फेस में 45 रन किए 2 विकेट के नुकसान पर। पहला फेस ओमान के नाम रहा। दूसरे फेस में 7 से 15 ओवर की बात करें तो PNG ने यहाँ पर 73 रन जोड़े 1 विकेट के नुकसान पर और ओमान ने यहाँ पर 63 रन जोड़े किसी बिना किसी विकेट के नुकसान पर। तो ये फेस ऑब्वियसली हम कहेंगे ओमान के नाम आ, कहना होगा रहा है।
जी हाँ,
और तीसरे फेस में अगर हम आए डेथ फेस में 16 से 20 में, तो यहाँ पर PNG ने 32 रन 2 विकेट यहाँ पर गवाए और ओमान ने इस फेस में कुछ अलग ही हुआ, 29 रन डेथ फेस में बनाए और 5 विकेट यहाँ पर आ, कहना होगा ओमान ने गंवाए हैं।
जी हाँ,
ये फेस हम जरूर यहाँ पर PNG को देना चाहिए।
बिल्कुल सही कहा आपने। और ये
वो मैच जरूर जीते हो, लेकिन इस फे, फेस में क्रिकेट जो दिखाया है वो बहुत गंदा क्रिकेट दिखाया है ओमान।
बिल्कुल सही कहा। मैच जीतने की जहां तक बात है, वो जो मिड का फेस आप देख रहे हैं सिक्सटी थ्री प्लस जीरो, वो उसी फेस की वजह से कहीं ना कहीं ओमान इस मैच को जीतने में कामयाब रहा है।
बस बस बस, जी हाँ,
खैर, इस तरह की जो चीज़ें ओमान ने आज की हैं वो अभी अभी एहसास भले ही ना हो, लेकिन जब इंपॉर्टेंट गेम्स होंगे तब शायद एहसास हो। इस तरह की गलतियां तो बिल्कुल नहीं दोहराना चाहेंगे। बहुत ही ख़राब देखने में लगा जो क्रिकेट आज उन्होंने ग्राउंड पर दिखाया है।
बिल्कुल बिल्कुल
चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर इस गेम की। सबसे पहले बात करें PNG की अगर, तो PNG कहीं ना कहीं बैटिंग करने के लिए यहाँ पर उतरा। कॉन्ट्रीब्यूशन आप ऑलरेडी यहाँ पर देख पा रहे हैं। एंड यहाँ पर ओपनर्स की अगर मैं बात करूं सीधे सीधे तौर पर, उनकी तरफ से एक कंट्रीब्यूशन आना चाहिए था दोनों में से किसी एक की तरफ से, क्योंकि मामला वही खराब हुआ है।
बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए PNG इस तरीके का जो क्रिकेट है पता नहीं थोड़ा उठाने का कोशिश करे, क्योंकि PNG T20I में कुछ बेहतर टीमों के खिलाफ खेलता भी है।
जी हाँ,
कभी कभार हम देखते हैं बायलैटरल सीरीज खेली है उन्होंने ऐसा करते हुए, लेकिन किसी सीरीज में ट्राई सीरीज में भी होते हैं, पर गेम अप करने की जो बात है वो कहीं ना कहीं दिखती नहीं है।
जी हाँ,
आज भी टॉनी उरा और सेज लेगा सेज बाओ आज बिल्कुल फ्लॉप गए हैं।
सेज बहुत, जी हाँ,
उनका टॉनी उरा ने एक हवाई शॉट खेला, आकिब इलियास मिड विकेट पर थे, कैच दे बैठे, सेज बाओ क्लियर एलबीडब्ल्यू हो गए, प्लम हो गए स्लोअर बॉल में बिलाल खान की, उन उठा मारने जा रहे थे स्क्वायर लेग की तरफ, आगे का बॉल था, सोच रहे थे शायद लग जाएगी, लेकिन स्लोअर बॉल था वो और वो प्लम फंस गए बिलाल खान की बॉल।
बिल्कुल। असद वाला ने कंट्रीब्यूशन दिया 40 रनों का, लेकिन बहुत ज़्यादा बॉलें ले ली। ये कहना होगा 39 बॉल्स कुछ ना कुछ कहीं ज़्यादा ज़्यादा हो गई। डेफिनेटली अगर आप शुरू के 15-20 विकेट जल्दी गिरे थे, वहां पर एक थोड़ा बहुत पार्टनरशिप बिल्डअप आप की सोच रही होगी कि कम से कम, लेकिन 20 बॉलों तक ये चलता, लेकिन उसके बाद की जो 20 बॉल है उसमें कहीं ना कहीं ज़्यादा ही वो स्लो होते हुए नजर आए। उसके बाद लेगा साइका रनआउट के शिकार हुए। लोअर ऑर्डर ने चार्ल्स समीन की बात करें और हीरी की बात करें तो इन लोगों ने ही कहीं ना कहीं यहाँ पर कंट्रीब्यूशन देकर टीम को 100 पार भी किया और 136 रन तक भी पहुंचाया। और इसलिए मैंने शुरू में ही कहा कि टॉप जो ओपनर्स रहे हैं उनकी तरफ से एक इनिंग यहाँ मिस आउट थी। अगर वहां पर किसी तरफ से 30-40 की इनिंग आती तो हमें ये स्कोर 165 टू 170 जाता हुआ नजर आता। और फिर ओमान ने बहुत भारी गलती की थी इस चेस करते हुए, जिसका png फायदा उठा सकता था। आगे बात जरूर करेंगे। एंड यहाँ पर ओमान की बॉलिंग की बात की जाए, किस तरह की बॉलिंग रही है पेसर्स की, स्पिनर्स की, क्या आपको देखने में मिला आज पहले मैच में? क्योंकि रीजनल फाइनल के बाद सीधा ओमान टी ट्वेंटी आई आज खेलने उतरा था।
ज़रूर देखिए, बिलाल खान की बॉलिंग बेहतर रही है, बीपीएल खेल कर आए हैं, चार ओवर में इकतीस रन दो विकेट उन्होंने भी निकाले। शकील अहमद ने चार ओवर में पंद्रह रन निकाले हैं, बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहे थे। थोड़ा जो विकेट है वो सूखा, थोड़ा सा मॉइस्चर ज़रूर था उस वक्त पहली इनिंग में जब ये बॉलिंग करा रहे थे, पर विकेट देख कर लग रहा था कि थोड़ा सूखा है, यानी कि विकेट पर थोड़ा काम ज़रूर किया गया था। तो बॉलिंग जो है वो बहुत एंगल से डाल रहे थे, थोड़ी खेलने में उनको परेशानी हुई, विकेट नहीं मिले, लेकिन उनकी बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही है, काफ़ी परेशान किया उन्होंने बल्ले बल्लेबाजों को। आ, उसके बाद बात करें हम मेहरन खान की, तो उन्होंने विकेट ज़रूर निकाले हैं, एक विकेट निकाला, 26 रन है, लेकिन आ, इनको अपनी लाइन और लेंथ का थोड़ा लाइन का खास करके ध्यान रखना पड़ेगा। जो एक लाइन है काफ़ी भटक रहे थे ये लाइन से, आ, कि png थी कहीं ना कहीं मिस आउट किया, कुछ शॉट्स भी उठा के मारना चाहा png के बैट्समैन ने, लेकिन वो लगा नहीं, वो क्लिक नहीं किया।
जी हाँ।
कीपर भी बार बार कह रहे थे भाई बॉल लाइन में विकेट टू विकेट डाल के करेंगे ज़रा, डाल के करेंगे ज़रा।
<laughs>
ये एग्जैक्टली है क्योंकि वो राइट आर्म मीडियम बॉलर है, विकेट कीपर ऊपर लिया हुआ है, तो स्टिक जब आप मीडियम बॉलर हो तो आपको स्टंप लाइन से हिलना नहीं है, चाहे आप छह छक्के भी खा जाए, और अगर आप हिलेंगे तो वहां पर सातवां छक्का भी खा सकते हैं अगर सात बॉल होती तो।
जी हाँ। <laughs> जी हाँ।
तो ये हाल होता है एक, एक मीडियम बॉलर्स का जो वो जब वो विकेट कीपर आगे ले लेते हैं, इसलिए विकेट कीपर भी बार बार कह रहे थे उन्हें कि आप हिलिए मत, और जब हिले तो एक चौका भी उन पर पड़ा था। तो ये थोड़ा सा गौर करने वाली बात है, फिटनेस बढ़ानी होगी ओमान को।
जी हाँ।
फिटनेस में प्लेयर ऐसा लगता है जैसे कि वाकई में कई महीनों बाद आकर खेल रहे हो, थोड़ा अपने आप में अजीब भी लगता है कि स्टैंडर्ड 2024 में काफ़ी बढ़ गया है।
जी
ये जो फील्डिंग नज़र आती है ये नाइन्टीज़ की फील्डिंग नज़र आती है बहुत ज़्यादा, जब हाथों से बॉल छूट रही हो, प्लेयर्स के पास फिटनेस नहीं है, प्लेयर थोड़े से दौड़ने में हाफ जा रहे हैं, थक जा रहे हैं, ये चीज़ हमें देखने में काफ़ी आई है। वर्ल्ड कप में थोड़ा स्टैंडर्ड आप जा रहे हैं तो पहले उससे पहले थोड़ा फिटनेस पर काम करें।
बिल्कुल, चलिए ये तो बात हो गई बॉलिंग डिपार्टमेंट की यहाँ पर ओमान की, और एंड बात करें यहाँ पर चेस की, तो अब अब आपको बताते हैं कि आखिर हुआ क्या है।
चेज में डेफिनेटली जब यहाँ पर ओमान की टीम आई तो कश्यप प्रजापति ये लगातार तीसरी फिफ्टी है उनकी टी ट्वेंटी आई में, दो उन्होंने लगाई थी, यार आपको भी याद होगा रीजनल फाइनल में नेपाल के खिलाफ फाइनल में फिफ्टी लगाई थी, उससे ठीक पहले सेमीफाइनल में बहरीन के खिलाफ जहां पर दस विकेट से ओमान जीता था वहीं फिफ्टी लगाई थी और आज फिर फिफ्टी लगाई, लगातार तीसरी फिफ्टी हो गई उनकी टी ट्वेंटी आई में और उन्होंने ही छोर संभाल के रखा, वरना शायद कुछ डाबडल हो जाता है यहाँ पर।
कमाल, बहुत अच्छे। ज़रूर, ज़रूर। जी हाँ, जी हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। कमाल। बहुत अच्छे। लास्ट तक।
उसके बाद बात करें प्रतीक की तो उन्होंने सिर्फ चौदह रन यहाँ पर किए, आकिब इलियास जीरो रन, इतना क्लियर है बैटिंग कार्ड आप ऑलरेडी देख रहे हैं, स्कोर आप देख रहे हैं। जिशान मकसूद ने एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया क्योंकि मिडिल ऑर्डर में आपने रन देखे थे।
बिल्कुल, जी हाँ।
117 रन पर टीम दो विकेट थी और बहुत ही स्मूथ चेज जा रहा था, आसानी से जा रहा, शायद आठ से आठ विकेट से इस गेम को वो जीतते हुए नजर आते हैं।
ज़रूर, ज़रूर।
लेकिन उसके बाद टीम ने ब्लंडर किया है और ब्लंडर सिर्फ एक प्लेयर ने नहीं सभी ने लगभग किया है।
बिल्कुल।
अब वो ये किया है कि जो रन चाहिए थे उन्हें पंद्रह बीस रन, उन्हें वो कोशिश ये कर रहे थे कि हमारे पास गेंदें तो है तीस, लेकिन हम इसे बनाने की कोशिश करें छह गेंदों में।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी हाँ।
सब ने कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी के आराम से इस गेम को लेकर जाएं, सबके सब हवाई फायर में लगे।
कोई नहीं, कोई नहीं।
जिशान मकसूद बयालीस रन करने के बावजूद भी उनका शॉट खराब था, उठा के जल्दी से जल्द रन करने के लिए गए, अपना विकेट गंवाया।
बिल्कुल सही।
उसके बाद जो आए खालिद खेल की मैं बात करूं, उन्होंने भी कहीं ना कहीं हवाई फायर किया। अयान खान आए, उन्होंने भी हवाई फायर किया। मेहरन खान आए, उन्होंने भी हवाई फायर किया और रफीउल्लाह आए, उन्होंने भी हवाई फायर किया।
ज़रूर।
मतलब इतनी थोड़े से टोटल के लिए इतना ज्यादा अचानक से अग्रेसिवनेस दिखाना, ये जैसे हमने पहले ही कहा कि यहाँ तो डेफिनेटली चल जाएगा, हो जाएगा, आप मैच जीत गए, लेकिन यकीन मानिए एसीसी प्रीमियर कप जैसा इवेंट सामने आ रहा है, वहां पर अगर आप ये चूक करेंगे तो बहुत भारी पड़ेगा, क्योंकि रीजनल फाइनल्स में तो फिर भी आपके पास दो जने पहुंचने का ऑप्शन था, लेकिन प्रीमियर कप में सिर्फ एक ही जना पहुंचेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। ज़रूर, ज़रूर। जी हाँ। एक ही चना, बिल्कुल, बिल्कुल।
एक भी थोड़ी सी गलती हुई और आप मैच से बाहर और टूर्नामेंट से भी बाहर हो जाएंगे। क्या कहेंगे?
बिल्कुल सही कहा आपने, ये बहुत खराब क्रिकेट खेला है अ, ओमान ने और ज़रूर कोच की नज़र रही होगी इस पर। बहुत ही खराब क्रिकेट, इतना अच्छा एक पार्टनरशिप करके आ रहे थे जिशान और अचानक इतना मारने की क्या ज़रूरत आन पड़ी।
जी
जब आपने पूरी इनिंग में कैलकुलेटिव क्रिकेट खेला है, तो आप मैच को फिनिश भी कर कर जाइए। आप ऊपर के बल्लेबाज हैं और जब ऊपर के बल्लेबाज अ, नीचे तक जाते हैं तो उनकी ज़िम्मेदारी ऑटोमेटिक बढ़ जाती है कि वो मैच को ख़त्म करके भी जाएँ, टीम को जीत दिला कर जाएँ, जैसे कश्यप ने किया, उन्होंने भी जीत दिलाई, खड़े रहे एक छोर पर।
जी हाँ
पर अ, जिशान के और बाकी बल्लेबाजों के शॉट, आकिब इलियास का भी एकदम वाहियात शॉट था और बाकी सारे जो नीचे बल्लेबाज आए उनका।
बिल्कुल, आप देख ही रहे हैं बैटिंग कार्ड में कि सारे के सारे लगभग जो आप देख रहे हैं सब कॉट हुए हैं, सब कॉट हुए हैं और इसी से पता चलता है कि कितना ज़्यादा सबने शॉट्स लेने की यहाँ पर कोशिश की है और विकेट थ्रो किया है, दो विकेट से लेकर सात विकेट तक की अगर हम बात करें, ये चीज़ें अभी समझ नहीं आएंगी, नो डाउट अभी समझ नहीं आएंगी। अब ऐसा लगेगा अरे हो गया ना, टी ट्वेंटी है, जीत तो गए ना, लेकिन यही चीज़ें जब बड़े इवेंट्स पर टीम हारती है तब एहसास होता है कि अरे क्या हो गया, तब हमने ध्यान क्यों नहीं दिया उस चीज़ पर।
ज़रूर, ज़रूर। जी हाँ। बस, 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 बस। तब हमने मेहनत क्यों नहीं की?
अभी बिल्कुल किसी को इस पर फर्क भी नहीं पड़ेगा और एहसास भी नहीं होगा, चलिए हो गया हो गया। लेकिन बड़ा इवेंट आने दीजिए तब ये चीज़ें निकल कर आती हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जब स्कॉटलैंड नामीबिया से सामना होगा तब इस तरह की गलतियां बहुत भारी पड़ेंगी। और अभी एसीसी प्रीमियर कप भी आ रहा है जहां पर नेपाल, यूएई और अगर हम बात करें और कुछ ऐसी टीमें हैं जो टी ट्वेंटी स्टेटस की टीम्स हैं लेकिन दमदार हैं, देखना पड़ेगा उन्हें भी कैसे परफॉर्मेंस करते हैं।
हम जरूर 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 जरूर।
एंड पीएनजी की बॉलिंग की बात की जाए, इतने ज़्यादा खासा नहीं रही है, क्योंकि जैसे हमने पहले ही कहा कि ओमान के बैट्समैन का 90% फॉल्ट रहा है जो ये सात विकेट गिरे हैं, बजाय पीएनजी के ऐसी कोई खास बॉलिंग के कि हम उनकी तारीफ करने बैठ।
बस इतना ही तारीफ करना होगा कि जो फील्डिंग प्लेसमेंट ले रखी थी उन्होंने वो बहुत अच्छा है।
जी हाँ, उसी हिसाब से बॉल डाल रहे थे शायद।
आ, बहुत अच्छा लगा देखकर कि जहां भी प्लेयर हवाई फायर करने जा रहे हैं वहां ऑलरेडी प्लेयर मौजूद है, तो यानी कि अगर प्लेयर फेल हुआ इसको छक्का लगाने में तो ये आपकी जीत होगी, कप्तान और बॉलर की जीत होगी कि हाँ देखो हम हमारे यहाँ प्लेयर पहले से मौजूद था, आप फंस गए हमारे प्लान में।
जी हाँ, जी हाँ,
तो ये बहुत अच्छा लगा देखकर। बाकी बैट्समैन का थोड़ा सा यहाँ पर कमी थी कि बल्लेबाजों ने स्कोर कम दिया, वरना शायद कोशिश करते। जॉन कैरिको एक बहुत अच्छे टैलेंट है, ज़रूर बहुत अच्छा है, बहुत आगे बॉल रख रहे थे, बार बार प्लेयर को या तो बैकफुट पे जाना पड़ रहा है या तो प्लेयर को बहुत ज़्यादा आगे आकर खेलना पड़ रहा है, एक बार मिस भी हुए इसी चक्कर में।
जी हाँ, जी हाँ, इनके बारे में पूछने वाला था आपसे।
अच्छे बॉलर हैं, चार ओवर में अट्ठारह रन दो विकेट भी इन्होंने निकाले हैं, एक अच्छे टैलेंट होंगे ये आगे जाकर।
जी हाँ,
अनफॉर्चुनेटली पीएनजी का ओडीआई स्टेटस नहीं है, वरना और चेक किया जाता है इन्हें, लेकिन जब भी चैलेंज लीग में अब है उस पर भी ये हम, हमारी पूरी नज़र रहेगी, ये बहुत एक ब्राइट टैलेंट निकल कर ज़रूर आए।
जी हाँ, बिल्कुल, नो डाउट इसमें कहीं ना कहीं और Daily Cricket ने ही आपके सामने निकाल कर रखा था बहुत पहले जब जॉन कैरिको ने इंटरनेशनल में अपना डेब्यू किया था।
ज़रूर ज़रूर।
चलिए फिलहाल इस एनालिसिस में इतना ही। पहला टी ट्वेंटी तो यहाँ पर ओमान ने जीत लिया है, लेकिन कुछ गलतियां भी उन्होंने ओमान ने इस गेम में की हैं, खास करके अपनी बैटिंग फ्रंट से, उस पर बात आगे जरूर होगी। और बॉलिंग में सर ने कहा कि फिटनेस अपनी बेहतर करने की जरूरत पड़ेगी। दो मैचेस और हैं, पीएनजी किस तरह से वापसी करता है, पीएनजी की बैटिंग में क्या कुछ इंप्रूवमेंट हम देखते हैं सेकंड मैच में, ये देखना दिलचस्प होगा। जी हाँ
एक छोटी सी चीज़ जाते जाते मैं थोड़ा सा कह देता हूँ यहाँ पर, बहुत एक अच्छा लग रहा था सुनकर, जो कमेंट्री थी प्रवीण सर की, मुदस्सर सर की और अमीन सर की, वो बहुत लाजवाब थी। काफ़ी ज़्यादा न्यूमेरिकल, स्टैटिस्टिकल और इंफॉर्मेटिव कमेंट्री थी, और मज़ा आया सुनकर। कुछ जॉन कैरिको है, कुछ प्लेयर और हैं, मेहरिन खान है, उनके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन भी मिला है।
बिल्कुल, चलिए तो कहीं ना कहीं कमेंट्री काफ़ी बेहतर रही है इस मैच में अगर हम देखें तो फिलहाल इस, लेकिन हाँ अंपायरिंग बहुत ख़राब रही है, बहुत ख़राब अंपायरिंग रही है, डिजास्टर अंपायरिंग रही है।
बहुत खराब, डिजास्टर, डिजास्टर,
अंपायर फील्डर से पूछ रहे हैं बताइए चौका है या छक्का है, जबकि थर्ड अंपायर ऑलरेडी का ऑप्शन उनके पास था। बहुत ही ख़राब अंपायरिंग देखने को हमें आज फिर से मिला है।
बहुत पुअर, बहुत
पता नहीं है इतना ज़्यादा ख़राब अंपायरिंग कैसे हो रही है, किस तरह के अंपायर्स आ रहे हैं जो कोर्स कंप्लीट कर कर आ रहे हैं, उन कोर्सेज में क्या सिखाया जा रहा है और क्या हो रहा है। जैसे हमने आपको बताया फुल मेंबर्स के अंपायर्स भी गलतियां करते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसी गलती होती है जो शायद हमें गली क्रिकेट के लेवल पर देखने को मिले।
जरूर, बिल्कुल बिल्कुल, जी हाँ, जी हाँ।
यही फर्क है, बस इसी की हम बात कर रहे हैं। फिलहाल इस एनालिसिस में इतना ही।